नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे साइंस का प्रैक्टिस टेस्ट, अर्थात 35 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस का ऑनलाइन टेस्ट करेंगे, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है? ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए दे रखा है नाइट्रोजन परऑक्साइड, बी दे रखा है कार्बन डाइऑक्साइड, सी दे रखा है कार्बन मोनोऑक्साइड, डी दे रखा है कार्बन टेट्रा क्लोराइड। तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Global warming के लिए कौन सी गैस उत्तरदायी है? Carbon dioxide. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इनमें से कौन सा पदार्थ सफेद स्वर्ण के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन ए दे रखा पलेटियम, बी दे रखा शुद्ध स्वर्ण, सी दे रखा चांदी, डी दे रखा पेट्रोलियम। तो दोस्तों कौन सा पदार्थ सफेद स्वर्ण के नाम से भी जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पलेटियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों के फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त होती है? इनमें से कौन सी धातु है जो रोशनी के बल्ब होते हैं उनके फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन ए दे रखा है मोलिडेनम, बी दे रखा है लोहा, सी दे रखा है टंगस्टन, ई डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा टंगस्टन। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा फ्रीऑन का प्रयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? फ्रीऑन है उसका उपयोग किस रूप में किया जाता है? शाकनाशी, प्रशीतक, कीटनाशी या कवकनाशी। तो फ्रीऑन का प्रयोग किस में किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रशीतक के रूप में किया जाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है बारूद का मिश्रण होता है टी एन टी और चारकोल का, बी दे रखा सल्फर बालू और चारकोल का, सी दे रखा बालू और टी एन टी का, डी दे रखा नाइट्रस सल्फर और चारकोल का। तो बारूद किसका मिश्रण होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए बारूद किसका मिश्रण होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रस सल्फर और चारकोल का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा उपास्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व होता है, कौन सा तत्व होता है उपास्थि हड्डियों के निर्माण और संपोषण में? कैल्शियम, मैग्नीशियम, सिलिकॉन या जिंक। राइट आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी कमेंट करना है सभी को, और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर करना है, फटाफट से लाइक कर दो। इसका राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? ऑप्शन ए दे रखा मिथाइल आइसोसाइनेट, बी दे रखा कार्बन मोनोऑक्साइड, सी दे रखा सल्फर, डी दे रखा क्लोरीन। तो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी वह किस गैस के कारण हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट के कारण। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से वह कौन सी गैस है जिसे एक एक्वालंग्स में गोताखोरों द्वारा सांस लेने के लिए ऑक्सीजन में मिलाया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा नाइट्रोजन, बी दे रखा हाइड्रोजन, सी दे रखा हीलियम, डी दे रखा मीथेन। तो इनमें से वह कौन सी गैस है जिसे एक्वालंग्स में गोताखोरों के द्वारा सांस लेने में ऑक्सीजन में मिलाया जाता है, ऑक्सीजन में मिश्रण किया जाता है, कौन सी गैस है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C helium. Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? ऑप्शन ए दे रखा है हाइड्रोक्सी सैलिसिलेट, बी दे रखा मेथिल सैलिसिलेट, सी दे रखा एल्किल सैलिसिलेट एसिड, डी दे रखा एसिटिल सैलिसिलिक एसिड। तो इनमें से एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा acetyl salicylic acid. Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है गामा किरणों से क्या हो, हो सकता है? गामा किरणें हैं उनसे क्या हो सकता है? जीन म्यूटेशन, बी दे रखा जवर, सी दे रखा छींकना, डी दे रखा जलन। तो गामा किरणों से क्या हो सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गामा किरणों से क्या प्रभाव पड़ सकता है? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जीन म्यूटेशन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा उच्चतम आयनन ऊर्जा वाला तत्व है। इनमें से उच्चतम आयनन वाला ऊर्जा तत्व कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हीलियम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से वह पदार्थ कौन सा है जिसका प्रयोग कपड़े से स्याही और जंग के धब्बों को मिटाने के लिए किया जाता है? इनमें से वह पदार्थ कौन सा है जिसका प्रयोग कपड़े से स्याही और जंग के धब्बे मिटाने के लिए प्रयोग में लिया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा ऑक्जेलिक अम्ल, बी दे रखा एल्कोहल, सी दे रखा ईथर, डी दे रखा मिट्टी का तेल। तो कौन सा है इनमें से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्जेलिक अम्ल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रयोगशाला में सिल्वर नाइट्रेट घोल को ब्राउन बोतलों में रखा जाता है, क्यों? इसका मुख्य कारण क्या है? प्रयोगशाला में सिल्वर नाइट्रेट नाइट्रेट घोल को ब्राउन बोतलों में रखा जाता है, इसका मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन ए दे रखा है यहाँ साधारण सफेद बोतलों के साथ प्रतिक्रिया करता है। बी दे रखा ब्राउन बोतलों में प्रकाश गुजरने का रास्ता बंद हो जाता है। सी दे रखा भूरी शीशी उसके साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है। डी दे रखा है ब्राउन बोतलें उसके साथ प्रतिक्रिया करती है। तो प्रयोगशाला में सिल्वर नाइट्रेट घोल को ब्राउन बोतलों में ही क्यों रखा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्राउन बोतलों में प्रकाश गुजरने का रास्ता बंद हो जाता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा फॉर्मेलिन एक जलीय विलयन है। ऑप्शन ए दे रखा मिथेनॉल का, बी दे रखा इथेनॉल का, सी दे रखा फ्रक्टोज का, डी दे रखा नाइट्रिक एसिड का। तो फॉर्मेलिन एक जलीय विलयन है, किसका है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मिथेनॉल का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है डेटोल में मौजूद पूर्ति रोधी यौगिक कौन सा है? इनमें से डेटोल में मौजूद पूर्तिरोधी यौगिक कौन सा है? ऑप्शन ए दे रखा आयोडीन, बी दे रखा एनलोरा रोक्सिनेलोल, बी दे रखा बायोथियोनोल, डी दे रखा क्रेसोल। तो राइट आंसर क्या होगा? डेटोल में मौजूद पूर्तिरोधी यौगिक कौन सा है इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एनलोरा रोक्सीलेनोल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेलों का बार बार प्रयोग क्यों अत्यधिक अवांछनीय है? ऑप्शन ए दे रखा तेल के वाष्प से आंतरिक प्रदूषण हो सकता है। बी दे रखा है कार्सिनोजेनिक पदार्थ जैसे बेंजाइ बेंजपायरीन पैदा होते हैं। सी दे रखा भोजन का पोषण तत्व कम हो जाता है। डी दे रखा तेल की हानि और बर्बादी होती है। तो अधिक पकाने और खाद्य तेलों का बार बार प्रयोग क्यों अत्यधिक अवांछनीय है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्सिनोजेनिक पदार्थ जैसे बेंजपायरीन पैदा होते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सबसे पहले किसने की थी? डाल्टन ने, एरविन श्रोडिंजर ने, नील्स बोर ने या रदरफोर्ड ने? तो किसने की थी हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या सबसे पहले? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नील्स बोर ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? अपचायक, उपचायक, निर्जलीकरण या विरंजक, विरंजन कारक। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? CO2 क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा निर्जलीकरण है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा पूर्वीवर्ती संयुक्त सोवियत रूस के चेरनोबिल नाभिकीय ऊर्जा केंद्र में वह दुर्घटना कब हुई थी जिससे वहां वायुमंडल में रेडियो न्यूक्लाइड फैल गए थे? वहां रेडियो न्यूक्लाइड फैल गए थे, किस वर्ष हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन दे रखा है उन्नीस सौ उन्यासी, बी दे रखा है उन्नीस सौ अस्सी, सी दे रखा है उन्नीस सौ चौरासी, डी दे रखा है उन्नीस सौ छियासी। राइट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, वायुमंडल में प्रचुर, सबसे प्रचुर अक्रिय गैस कौन सी है? हीलियम, नियोन, आर्गन, क्रिप्टॉन। तो वायुमंडल में सबसे प्रचुर अक्रिय गैस कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वायुमंडल में सबसे प्रचुर अक्रिय गैस कौन सी है? आर्गन। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एड्स वायरस क्या होता है? एड्स वायरस होता है वह क्या होता है? एक सूची आरएनए, बी दे रखा दोहरी सूची आरएनए, सी दे रखा एक सूची डीएनए, डी दे रखा दोहरी सूची डीएनए। तो इनमें से एड्स वायरस क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सूची आरएनए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन दे रखा है, सेक्स हार्मोन का पता किसने लगाया था? सेक्स हार्मोन का पता किसने लगाया था? ऑप्शन ए दे रखा है ड्रेसर ने, बी दे रखा है यूजिन स्टेनिक ने, सी दे रखा है एडवर्ड कोल्विन ने, डी दे रखा सैमुअल कोहेन ने। तो राइट आंसर क्या होगा? सेक्स हार्मोन का पता किसने लगाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एडवर्ड कोल्विन ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, पार्किंसन रोग के इलाज को विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए इनमें से किसे नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? जो पार्किंसन रोग के इलाज के विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए इनमें से किसे नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? ऑप्शन इधर का अरविंद कार्ल कार्लसन, बी इधर का वाल्टर कोहेन, डी सी इधर का रॉबर्ट बी लाफलिन, डी इधर का फरीद मुराद। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? अरविंद कार्लसन ने। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एलिसा परीक्षण द्वारा किसका निदान करते हैं? एलिसा परीक्षण के द्वारा किसका निदान करते हैं? ऑप्शन ए दे रखा पोलियो वायरस का, बी दे रखा एड्स के प्रतिरक्षियों का, सी दे रखा यक्ष्मा के कीटाणुओं का, डी दे रखा कैंसर का। तो इनमें से एलिसा परीक्षण द्वारा किसका निदान करते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा, फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एड्स के प्रतिरक्षियों का। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा ब्रेल लिपि की खोज से कौन जुड़ा है? ब्रेल लिपि की खोज से कौन जुड़ा है? ल्यूस ब्रेल, बी दे रखा अल्फ्रेड नोबेल, सी दे रखा जॉन्स साल्क, डी दे रखा मैक मिलन। करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ल्यूस ब्रेल। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, विज्ञान और टेक्नोलॉजी उपक्रम पार्कों में निम्नों में से किसका स्थान नहीं है? प्रशिक्षण, परीक्षण एवं अंक शोधन, सी दे रखा प्रौद्योगिकी विकास, डी दे रखा उपक्रम चालकों के लिए धन एकत्रित करना। तो किसके लिए स्थान नहीं है, किसका स्थान नहीं है इनमें से? करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपक्रम चालकों के लिए धन एकत्रित करना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए अगला क्वेश्चन, गोबर गैस में प्रमुखतः क्या होता है? Carbon di monoxide, carbon monoxide, hydrogen sulphide या मीथेन। तो गोबर गैस में मुख्यतः क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों गोबर गैस में मुख्यतः होता है मीथेन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा बोन एस में होता है, क्या होता है? कैल्शियम हाइपोफॉस्फेट, बी दे रखा फास्फोरिक एसिड, सी दे रखा कैल्शियम फास्फेट, डी दे रखा कैल्शियम सल्फेट। तो बोन एस में क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम फास्फेट। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा लोमयता एक रोग है जो श्वास के साथ निम्नलिखित में से क्या अंदर लेने से होता है? सिलिका धूल, लोह धूल, जस्ता धूल या कोयला धूल। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोह धूल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है क्लोरोफिल में क्या होता है? क्लोफी क्लोरोफिल होता है, उसमें क्या होता है? सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीज, मैग्नीशियम। तो क्या होता है क्लोरोफिल में? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी आंसर बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों क्लोरोफिल में होता है मैग्नीशियम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा फिलोसफर वूल क्या है? फिलोसफर वूल क्या है? तो दोस्तों फिलोसफर वूल क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों यह होता है जिंक ऑक्साइड। क्या होता है? Zinc oxide. करेक्ट आंसर क्या होगा? जिंक ऑक्साइड, जिसे इसे जिंक वाइट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जिंक वाइट भी कहते हैं, जिंक वाइट। और दोस्तों आपको बता दूं कि इसका उपयोग किया जाता है क्रीम एवं लोशन में भी किया जाता है। इसका उपयोग किस में किया जाता है? क्रीम एवं लोशन में भी किया जाता है तथा सिगरेट में भी किया जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एसिटिक अम्ल का U I U P A C, I U P A C नाम क्या है? मेथेनोइक अम्ल, ब्यूटेनोइक अम्ल, एथेनोइक अम्ल या प्रोपेनोइक अम्ल। तो क्या है आई यू पी ए सी नाम? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एथेनोइक अम्ल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है सीएनजी का मुख्य घटक क्या है? सीएनजी का मुख्य घटक क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मीथेन, एथेन, ब्यूटेन या प्रोपेन। राइट आंसर क्या होगा? फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मीथेन। सीएनजी का मुख्य घटक क्या है? मीथेन। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दे रखा है, कोल्ड ड्रिंक का खट्टा स्वाद किसके कारण होता है? कोल्ड ड्रिंक होता है उसका खट्टा स्वाद किसके कारण होता है? ऑक्जेलिक अम्ल के कारण, म्यूरेटिक अम्ल के कारण, एसिटिक अम्ल के कारण या फास्फोरिक अम्ल के कारण। तो कोल्ड ड्रिंक होता है उसका खट्टा स्वाद क्यों होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फास्फोरिक अम्ल के कारण। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फास्फोरिक अम्ल के कारण कोल्ड ड्रिंक का खट्टा स्वाद होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? बैंगनी प्रकाश, लाल प्रकाश, नीला प्रकाश या हरा प्रकाश। तो प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लाल प्रकाश। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। क्यूज है, नर और मादा युग्मन के संयोजन को क्या कहते हैं? नर और मादा युग्मन के संयोजन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दे रखा परागकण है, बी दे रखा निषेचन है, सी दे रखा मुकुलन, डी दे रखा बीजाणु। तो इनमें से नर व मादा युग्मन के संयोजन को क्या कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में फटाफट से टाइप करके बताना है। और दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.